Hello everyone, welcome to daily current affairs. Date है आज 5 नवंबर। देखते हैं कौन कौन सी news important है। तो पहली news है कि कोवैक्सीन के लिए जो है डब्ल्यू डब्ल्यू एच ओ ने इमरजेंसी यूज़ के लिए परमिशन दे दी है। देखिए कोवैक्सीन जो है वो भारत बायोटेक के द्वारा बनाया जा रहा है, मतलब बनाया जाता है, और इसके लिए पहले अभी तक मीन्स परमिशन नहीं मिली थी, डब्ल्यू एच ओ द्वारा ये चीज़ नहीं कहा गया था कि इमरजेंसी यूज़ किया जा सकता है इसका, लेकिन अब जो है ये चीज़ बोल दिया गया डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। और ये जो वैक्सीन है जो भारत बायोटेक बनाता है कोवैक्सीन, ये 93% एफिशिएंट है जो सीवियर कोविड नाइन्टीन है उसके अगेंस्ट, मीन्स वो आपको 93% प्रोटेक्ट कर सकती है अगेंस्ट कोविड नाइन्टीन जो है। और 65% ये इफेक्टिव है अगर डेल्टा वेरिएंट वाला अगर इन्फेक्शन हो जाता है तो वहाँ पे ये 65% ही इफेक्टिव है। जो ये अप्रूवल दिया गया है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, तो ये दिया गया है अप्रूवल जो डब्ल्यू एच ओ के अंडर में आता है, टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप है एक, जो कि एक इंडिपेंडेंट एडवाइजरी पैनल है डब्ल्यू एच ओ का, तो उसके द्वारा ही ये अप्रूवल दिया गया है। तो देखिए, तो पहले ही 26 अक्टूबर तक ही अप्रूवल दिया जाने वाला था, लेकिन कुछ कारणों की वजह से क्या हुआ कि थोड़ा टाइम लग गया, क्योंकि जैसे आ, कुछ भारत बायोटेक जो है वो कुछ फाइनल टेस्ट वगैरह कंडक्ट करवा रहा था, उसी की वजह से इस चीज़ में थोड़ा टाइम लग गया परमिशन आने में। उसके अलावा डब्ल्यू एच ओ ने कुछ ऐसी वैक्सीन्स हैं पहले से जिसको परमिशन दे रखी है, जैसे यहाँ 6 वैक्सीन्स का देखिए नाम लिखा हुआ है, जैसे एस्ट्राजेनिका है, कोविशील्ड, ये मॉडर्ना, सिनोफार्म्स वगैरह वगैरह। तो ये सब जो वैक्सीन है, जॉनसन एंड जॉनसन, तो इन वैक्सीन को पहले ही डब्ल्यू एच ओ द्वारा परमिट किया जा चुका है कि ये यूज़ किया जा सकता है। अब देखिए यहाँ समझते हैं कि अप्रूवल का क्या मतलब है यहाँ पे। तो इस अप्रूवल का यहाँ ये मतलब हुआ कि जो 18 इमरजेंसी के टाइम में अगर मान लीजिए कोई, कोई पर्सन है जिसकी 18 साल से उम्र ज़्यादा है, तो वो दो इस, इसका, इस वैक्सीन का 2 डोज ले सकता है, जिसमें 4 वीक का कम से कम गैप होना चाहिए, 4 कभी कभी 1 महीने का इसमें गैप होना चाहिए। उसके अलावा अभी तक जैसे कि कोई भी रिकमेंडेशन बच्चों के लिए नहीं दिया गया है, और जो प्रेग्नेंट वुमेंस हैं उनके लिए कोई डाटा जो अवेलेबल नहीं है, जो अगर अवेलेबल भी है तो बहुत इनसफिशिएंट है, ठीक है। और उसके अलावा जैसे हम समझते हैं कि कोवैक्सीन बना किस चीज़ से होता है, तो जो कोरोना वायरस है, तो कोरोना वायरस के जो उन वायरसेस हैं उनको डीएक्टिवेट करके, उनको इनएक्टिव करके ये वैक्सीन क्रिएट की गई है। और इसमें हेल्प किया है Indian Council of Medical Research, जिसको आई सी एम आर भी बोलते हैं, और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी ने। तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी और आई सी एम आर, इन दोनों ने मिलके कोवैक्सीन को डेवलप किया है, और जारी जो उसको जारी करने का काम है वो भारत बायोटेक ने किया है। तो अब यहाँ परमिशन मिल चुकी है यूज़ करने के लिए। मीन्स कि सपोज़ करिए जो बाहर वगैरह ट्रैवल कर रहे हैं, तो अगर उनके पास कोवैक्सीन का भी सर्टिफिकेट है, फॉरेन में अगर जा रहे हैं कोवैक्सीन का सर्टिफिकेट रखे हुए हैं, तो वो चीज़ अब मान्य होगा, क्योंकि अब डब्ल्यू एच ओ ने जो है परमिशन दे दी है।
सेकेंड news हमारी आती है Palestine PM calls for Indian support. तो देखिए पैलेस्टाइन के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उस, उन्होंने इंडिया के सपोर्ट मांग, मांगा है। तो जो cop26 का जो समिट हुआ था glasgow में, तो वहाँ पे जब इनकी मीटिंग हुई तो वहाँ का जो प्राइम मिनिस्टर है पैलेस्टाइन के, उन्होंने हेल्प मांगी इंडिया से, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर से। Palestine asked India to play stabilizing role in West Asia by maintaining cooperation. और कहा, ये कहा कि वेस्ट एशिया में जो है आप एक एक स्टेबलाइजिंग रोल की तरह आप वहाँ पे काम करिए जो भी बाकी कंट्रीज़ हैं उनके साथ। और देखिए पैलेस्टाइन का की पहले से हिस्ट्री रही है इंडिया के साथ, मीन्स इंडिया सपोर्ट करता है पैलेस्टाइन को। लेकिन जैसे जो एक टेक्निकल सपोर्ट की बात अलग होती है, टेक्निकल सपोर्ट मतलब जैसे राशन वगैरह या वैक्सीन वगैरह, खाना पानी पहुंचाना, तो ये सब चीज़ ये सब चीज़ें टेक्निकल सपोर्ट में आती हैं। लेकिन उसके अलावा पॉलिटिकल सपोर्ट जो है अब मांग रहा है पैलेस्टाइन कि हमको पॉलिटिकल सपोर्ट भी चाहिए। देखिए India should support Palestine people right to self determination and the establishment of an independent state of Palestine. तो कहीं ना कहीं इंडिया को इस चीज़ में पैलेस्टाइन की हेल्प करनी चाहिए ताकि वो एक इंडिपेंडेंट स्टेट जो है अपना वो बना सकें। ये देखिए मैप है पैलेस्टाइन का, यहाँ ये है जो देखिए ब्राउन कलर का जो एरिया दिख रहा है ये पैलेस्टाइन का एरिया है और इसके बगल में इसराइल है। अगर हम इधर देखें तो इधर जॉर्डन पड़ेगा और इस साइड में देखिए कुछ चीज़ें news में चल रही थी, जैसे ग्लो गोलन हाइट जो है ये कुछ दिन पहले news में था, ये गाजा स्ट्रिप, ये सब चीज़ें news में थी। तो एक बार मैप पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। तो अब देखते हैं कि क्यों इंडिया का जो सपोर्ट है वो सिग्निफिकेंट क्यों है, वो पैलेस्टाइन के लिए इंडिया का सपोर्ट important क्यों रखता है। तो इंडिया जो है अभी वो नॉन परमानेंट मेंबर है सिक्योरिटी काउंसिल का और 2021-22 टर्म के लिए ये इंडिया को बनाया गया है non permanent member of security council. और देखिए फिर से दोबारा री इलेक्शन हुआ था तो उसमें फिर से ह्यूमन राइट काउंसिल के लिए जो है 2022 और 24 के लिए इंडिया इलेक्ट हो गया। और रिसेंटली क्या हुआ कि India has broken the tradition of supporting Palestine at the UN. तो इधर कुछ सालों में पैलेस्टाइन को जो है इंडिया सपोर्ट करना बंद कर दिया है यूनाइटेड नेशन में। और 2019 में क्या हुआ था कि 2019 में इंडिया ने वोट किया था इसराइल के फेवर में, जब इकोनॉमिक और सोशल काउंसिल की जब मीटिंग हो रही थी तो उस मीटिंग में इसराइल के फेवर में 2019 में इंडिया ने वोट किया था। और ये कहा था कि to deny observer status to Palestine, ताकि जो पैलेस्टाइन की एक ऑर्गेनाइजेशन थी उस टाइम, शाहिद नाम था उसका, तो उसको ताकि एक ऑब्जर्वर स्टेटस न मिल पाए, तो उसी चीज़ के लिए वोट किया था। वो वोट जो था वहाँ पे इसराइल के फेवर में था, न कि वो चीज़ वोट पैलेस्टाइन के अगेंस्ट था। India support for Palestine cause an integral part of nations foreign policy. तो ये जो सपोर्ट है पैलेस्टाइन के लिए, ये आगे चल के इंडिया के फॉरेन पॉलिसी में ये चीज़ काम आ सकता है। देखते हैं 1974 में India became first Arab non state to recognise Palestine Liberation Organisation. तो देखिए 1974 में इंडिया पहली ऐसी नॉन अरब स्टेट या नॉन अरब स्टेट कंट्री बन गया जिसने पैलेस्टाइन लिबरल ऑर्गेनाइजेशन को मीन्स रिकॉग्नाइज किया। ठीक, उसके बाद जो इंडिया की जो पोजीशन है on Palestine is independent and consistent, it is saved by independent views and interest and not determined by any third country. ठीक, तो यहाँ ऐसा कोई नहीं है कि कोई लाभ पाने के लिए उद्देश्य से किया जा रहा है, तो ये इंडिया का ये सपोर्टिव नेचर है पल, इसके लिए, पैलेस्टाइन के लिए। थर्ड news हमारी आती है कि 2006 Supreme Court ruling on police reforms. तो देखिए 2006 में कुछ रूलिंग, कुछ गाइडलाइन जारी की गई थी पुलिस रिफॉर्म को लेकर के क्या क्या चेंजेस लाने चाहिए पुलिस रिफॉर्म में, तो उसी के बारे में जानेंगे। तो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, देखिए नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन जो है वो एक core advisory group on criminal justice system था, तो इसने रिकमेंड किया मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को, कुछ गाइडलाइंस रिकमेंड की गई एन एच आर सी के द्वारा। तो वहाँ पर जो union home ministry and the state government should set up police complaint authorities as per judgment in the Prakash Singh versus Union of India. तो देखिए, और इस गाइडलाइन में दिया होता है कि यूनियन होम मिनिस्ट्री और स्टेट गवर्नमेंट को जो है एक पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटी सेटअप करना चाहिए, क्योंकि यही गाइडलाइन जो है 2006 के जजमेंट, जो प्रकाश सिंह का जजमेंट हुआ था 2006 का, उसमें यही गाइडलाइन जारी की गई थी। The status of compliance should be displayed on the website of ministry and the state home department. और ये कहा गया था कि जो स्टेटस होगा कंप्लायंस का, उसको डिस्प्ले किया जाएगा वेबसाइट, मिनिस्ट्री की वेबसाइट पे और स्टेट होम डिपार्टमेंट जो है उनकी वेबसाइट पे डिस्प्ले किया जाएगा। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स और law ministry should consider implementing the recommendation of one thirtieth report of law commission. और इसमें ये कहा गया था जो 113वीं रिपोर्ट है लॉ कमीशन की, उसको कंसीडर किया जाएगा और इसमें सेक्शन 114 बी को ऐड किया जाएगा। जो इंडियन एविडेंस एक्ट है हमारा, उसमें सेक्शन 114 बी को ऐड किया जाएगा। तो इससे ये इंश्योर करेगा कि if a person sustain injury in custody, अगर किसी भी पर्सन को मान लीजिए वो पुलिस कस्टडी में है, उसको चोट लगती है या उसको मान लीजिए उसकी मृत्यु हो जाती है, तो उसकी जो पूरी पूरी जिम्मेदारी होगी वो पुलिस के ऊपर आ जाएगी। ठीक है, मीन्स सेक्शन 114 बी यहाँ जो 113 रिपोर्ट थी लॉ कमीशन की, वो ये कहती थी कि इंडियन एविडेंस एक्ट में वन एक सौ चौदह बी को ऐड किया जाए ताकि अगर कोई भी चोट आती है तो वो चीज़ जिम्मेदारी जो पुलिस पे आएगी, क्योंकि कभी-कभी पुलिस एनकाउंटर वगैरह भी कर देती है, तो उस चीज़ को लेकर के ये सेक्शन ऐड करने की यहाँ बात हुई थी। Make the legal framework technology friendly to speed up the criminal justice system. और ये कहा गया कि और जस्टिस सिस्टम को और स्पीड अप करने के लिए हम टेक्नोलॉजी का भी यूज़ कर सकते हैं, मीन्स टेक्नोलॉजी का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ किया जाना चाहिए, जैसे मोबाइल ट्रैकिंग वगैरह ये चीज़ हो गई, या उसके अलावा जो, जैसे जो हाईटेक कंप्यूटर्स वगैरह आते हैं, तो इन सब चीज़ों के लिए, क्योंकि जैसे बैंक फ्रॉड्स वगैरह भी इस टाइम ज़्यादा बढ़ रहे हैं, तो इन सब चीज़ों के लिए हाईटेक टेक्नोलॉजी का यूज़ करना चाहिए। सब Supreme Court December 2020 order to install CCTV cameras with night vision. Supreme Court ने कहा कि जो भी पुलिस स्टेशन है, जो भी थाने वगैरह हैं, उसमें सीसीटीवी कैमरा इंस्टॉल किया जाए जो कि नाइट विजन वाला कैमरा हो, जिसमें रात में भी यूजुअली क्लियरली दिखता हो।
Involve trained social workers and law students. और ये कहा गया कि मीन्स पुलिस के वर्किंग में जो है कुछ सोशल वर्कर्स और लॉ स्टूडेंट्स को भी मीन्स काम दिया जाए, वहाँ पे उनको उनको भी साथ में इंक्लूड किया है ताकि जो कम्युनिटी पुलिसिंग है उसको और अच्छे से किया जा सके। अब देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का जो ये प्रकाश सिंह का जजमेंट था, इसमें किस चीज़ की बात की गई थी, कैसे हुआ था ये। तो देखिए प्रकाश सिंह थे जो कि हमारे डीजीपी रहे यूपी पुलिस के और आसाम पुलिस के। तो इन्होंने एक रिटायरमेंट के बाद एक पीआईएल फाइल किया 1996 में, ठीक, रिफॉर्म को लेकर के। तो इसमें इसी में एक लैंडमार्क जजमेंट आता है सुप्रीम कोर्ट का। The Supreme Court in September 2006 has directed all states and UTs to bring in police reform. तो यहाँ सभी स्टेट्स और यूटीज़ को डायरेक्ट किया जाता है कि आप पुलिस रिफॉर्म को लेके आइए। तो अब देखते हैं कि क्या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सजेस्ट किया गया था, क्या मेजर्स, किन किन चीज़ों को सजेस्ट किया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि क्या क्या चेंजेस आने चाहिए पुलिस रिफॉर्म मीन पुलिसिंग में। तो पहले ये कहा गया कि fixing the tenure and selection of DGP to avoid situation where officers about to retire a few months are given the post. Means देखिए एक कम से कम एक टेन्योर जो है डीजीपी का फिक्स करना चाहिए कि हाँ भैया आपका जो टेन्योर है आपका दो साल का होगा या एक साल का होगा, तो एक मिनिमम टेन्योर जो है उनका एक फिक्स करना चाहिए ताकि उनके ऊपर जो है कोई पॉलिटिकल प्रेशर वगैरह ना रहे, वो ईजिली अपना काम जो है बिना किसी भेदभाव के वो कर सके। In order to ensure no political interference, ठीक है, वही बात आ गई कि बिना किसी पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस के, मीन्स अगर सीधी बात है उनका अगर ये हो गया कि डीजीपी बन गया भैया तो आप एक साल दो साल तक रहेंगे तो उनकी जो सीट होगी वो फिक्स हो जाएगी, तो अब वो पॉलिटिकल प्रेशर के अंडर में रह के वो काम नहीं करेंगे। In minimum tenure was sought for the inspector general of police, और जो इंस्पेक्टर जनरल है पुलिस के उनके लिए भी एक मिनिमम टेन्योर को डिसाइड किया जाए so that they are not transferred mid term by politician, ताकि बीच में ऐसा ना हो कि मिनिस्टर साहब की भैया बात मन नहीं माने तो उनका ट्रांसफ़र हो गया, ऐसा ना हो। तो उसी चीज़ को लेकर के ये सब गाइडलाइन जारी की गई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। देखिए अगला पॉइंट है कि posting of officer should be done by police establishment boards, और जो पुलिस ऑफिसर्स की जो पोस्टिंग होती है वो उसके लिए एक पुलिस एस्टेब्लिशमेंट बोर्ड का गठन किया जाए, वो उनकी ट्रांसफ़र्स वगैरह इन सब चीज़ों में देखें, ना कि पॉलिटिकल लीडर्स का इन्फ्लुएंस रहे इस चीज़ों में। उस, उसके अलावा कहा गया कि setup state police complaint authority और एक state police complaint authority setup कीजिए to give a platform where common people aggrieved by police action could approach. तो जहाँ पे मान लीजिए अगर पुलिस आपकी बात वगैरह नहीं सुन रही है तो आप वहाँ जाकर कंप्लेंट कर सकते हैं उनके खिलाफ। Separate investigation and law and order functions to better improve policing, और, और इन्वेस्टिगेशन के नए नए जो तरीके हैं उनको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। उसके अलावा एक security state security commission setup किया जाए और एक नेशनल सिक्योरिटी कमीशन सेटअप किया जाए इस इन सब चीज़ों के लिए। उसके अलावा देखिए अब देखते हैं कि इस सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया, जो गाइडलाइन जारी की सुप्रीम कोर्ट ने, तो यहाँ स्टेट का क्या रिस्पॉन्स था। तो 2006 के जजमेंट को देखते हुए आ, किसी भी स्टेट ने मीन्स इस पर ध्यान नहीं दिया ज़्यादा, बहुत थोड़े बहुत चेंजेस हैं पुलिस एक्ट में जो है अट, कुछ अठारह स्टेट्स थे जिसने पुलिस एक्ट में कुछ कुछ थोड़े बहुत चेंज कर दिए, लेकिन जिस तरह की गाइडलाइन जारी हुई थी वैसा कोई चेंज नहीं किया गया।
नेक्स्ट news देखते हैं। नेक्स्ट news हमारी है kamengriver से। तो अब ये news में इसलिए क्योंकि यहाँ देखिए अर्थक्वेक आया था जो चाइना के पास, तो उसका मैग्नीट्यूड था वो यहीं आसपास था। तो studies have indicated that landslide caused by an earthquake of 3.4 magnitude close to the border with the China led to mass fish death in Kameng river in Arunachal Pradesh. तो पहले जानते हैं, देखिए kamengriver जो है वो कहाँ पे है, वो अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक। तो जो चाइना में जो भूकंप आया था तो उसके झटके की वजह से क्या हुआ कि लैंडस्लाइड हुआ, ठीक। तो लैंडस्लाइड की वजह से, लैंडस्लाइड होगा तो ढेर सारा जो मिट्टी उट्टी होगा वो रिवर में चला गया, उसकी वजह से क्या हुआ, जो फिश थी उन कई ढेर सारी मछलियों की वहाँ पे डेथ हो गई। तो the landslips dumped several tons of mud and rock into the river, uh, substantially reducing the flow of water. The river turned blackish due to very high, uh, turbidity, resulting in low dissolved oxygen that killed the fishes. तो जब उसमें मिट्टी की उट्टी का अमाउंट, मड का अमाउंट जब ज़्यादा हो गया तो क्या हुआ कि उससे ऑक्सीजन ऑक्सीजन की मात्रा कम हो गई वाटर में, जिसकी वजह से जो वहाँ फिश थी उनकी डेथ हो गई। और देखिए kamengriver, अ, ब्रह्मपुत्र जो रिवर है, ब्रह्मपुत्र नदी की ट्रिब्यूटरी है, इसको हम चाइना में शैंगपो के नाम से जानते हैं। तो ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है इसकी। It rises in the Tawang district. Tawang district से शुरू होती है जो कि ईस्ट-, ईस्टर्न हिमालय में पड़ता है, और ये फॉर्म करती है border between East Kameng district and West Kameng district of Arunachal Pradesh. तो ईस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट और वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट का जो है ये कुछ, अ, पार्ट में ये बॉर्डर भी फॉर्म करती है। आसाम में ये फ्लो करती है सोनितपुर डिस्ट्रिक्ट से, ठीक, और बिफोर ज्वाइनिंग द ब्रह्मपुत्र तेजपुर। तो आसाम से भी ये होते हुए जाती है सोनितपुर डिस्ट्रिक्ट से। Kameng river consist of two sections. देखिए इसमें दो सेक्शंस हैं। वेस्ट में जो है वहाँ पे अक्का हिल्स है, जहाँ पे अक्का ट्र-, जो अक्का ट्राइब्स है वो रहते हैं। उसके अलावा ईस्ट में जो है वो डफला हिल्स है, जहाँ पे जो ड-, अ, डफला ट्राइब्स है वो रहते हैं। और अगर कोई, अ, हम नेशनल पार्क वगैरह की बात करें तो काजीरंगा नेशनल पार्क और जो पखुई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो kamengriver के पास में है। अब देखिए अगर मैप देखें तो ये जो एरिया है ये एरिया है, अ, kamengriver का। तो यहाँ पे है ब्रह्मपुत्र, ये सॉरी ये है ब्रह्मपुत्र रिवर है, ठीक। और यहाँ पे ये जो आ रही है ये kamengriver है। तो अगर देखेंगे ध्यान से तो वेस्ट कामेंग जो डिस्ट्रिक्ट ये है, ईस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट ये है, तो ये दोनों के बीच में बॉर्डर बना रही है। अब देखिए यहाँ पे पखुई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये eagle nest wild life sanctuary है, और उसके अलावा ये सेसा ऑर्चिड सेंचुरी है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, thanks for watching.